आयुश्मान भारत योजना से मरीजों की पहुंच अब महंगे अस्पतालों तक हो गई है। राची के रिंची ट्रस्ट अस्पताल का दर्वाजा मरीजों के लिए आयुश्मान भारत के माध्यम से खुल गया है। देखते हैं हमारी ये खास रिपोर्ट। जारखन की राजधानी राची में प्रिधान मंत्री जन आरोगी योजना आईश्मान भारत आर्थिक रोप से कमजोड लोगों के लिए बड़ा सहरा बन गया है। बिमारी के स्थिति में अब उनकी बेबसी का आलम खत्म हो गया है। राजी के नीजी एस्पतालों में भी अब वेनेशुलक इलाज कराने में सक्षम हो गया है। राजदानी राची के अस्पतालों में आईश्मान भारत योजना का लाभ मरीजों तक सुविधाजनक तरीके से पहुचाने के लिविशेस काउंटर बनाए गया हैं। जहां पर आईश्मान मित्र लोगों की सहायता कर रहे हैं। राची के रेंची ट्रस्ट होस्पिटल में आईश्मान भारत योजना के तहत रिकॉर्ड संख्या में मरीजों का इलाज हुआ है। समाज के अंतिम पाइदान के व्यक्ति को भी बहस्रीन स्वास्त सुभिधाय मिल सके। इसी लक्ष इसी उदेश्य को लेकर प्रधान मंतरी नरिंद मोदी की पहल पर आईश्मान भारत योजना शुरू हुई है। जो काफी कम समय में गरीब मरीजों को संजीवनी की तरह मदद पहुचा रहा है। राची से प्रताब की रिपोर्ट। आईश्मान भारत योजना शुरू होने के बाद गरीब मरीजों को आईश्मान होने का एहसास हो रहा है। वो अब अपना समुचित इलाज करवा पा रहे हैं जिसमें कल तक उनकी गरीबी आड़े आ रही थी। हजारी बाग जीले के गिद्दिक की रहने वाली कमला थोड़ी सहमी हुई है क्योंकि उसके गोल ब्लडर का ऑप्रेशन होने जा रहा है। वह खुस भी है कि उसे पुरानी तकलिप से छुटकारा मिल जाएगा। कमला के गोल ब्लडर में अस्टोन है। कमला के पती की सोर की आज एक बड़ी चिंता दूर होने जा रही है। समाज सेवी और नागरमल मोदी सेवा सदन के अध्यक्ष राजेंदर सरावगी बताते हैं कि आयुसमान भारत से आज एक बड़े वर्ग को फाइदा हो रहा है। जिनका पैसे के अभाव के कारण समुचित इलाज नहीं हो पा रहा था। आयुसमान भारत के सफल क्रियान वयन में जहां सरकारी से लेकर नीजी अस्पताल खूब उत्साह दिखा रहे हैं। वहीं लोग भी आगे बढ़कर इसका पूरा लब उठा रहे हैं। रांची से अउधेस गौतम के साथ दिवाकर कुमार की रिपोर्ट। स्वास्त और सुखी द्यू इंडिया के निर्मान में आयुसमान भारत मील का पत्थर सावित होता दिख रहा है। इस योजना को धरातल पर उतारने के लिए वेलनेस सेंटर जैसे धाचागत संदचना का विकास भी किया जा रहा है। सुकर हुट्टू गाउंस्थित हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर ने आज पास के एक दरजन से अधिक गाउं के लोगों को छोटी बड़ी बिमारियों से चिंता मुक कर दिया है। सेंटर की चिकितसा पदाधिकारी बिमला तिर्की ने बताया कि प्रते दिन यहां दरजनों मरीजों का प्रात में कुपचार किया जा रहा है। सेंटर खुला है और इसमें नरेंदर मोधी जी का जो दिया है इसमें लाप उसको हम लोग घर घर जाके जागरूप करते हैं कि आके और अपना मुक्त में इलाज करा है। और उससे बहुत लोगों का मतलब इलाज हो रहा है और दवाई मिल रही है। गाउ में ही स्वास्ति सुविधाय उपलब्ध हो जाने से चोटी-चोटी बीमारियों को लेकर शेहरों और अस्पतालों का चक्कर लगाने से ग्रामीन अब बच रहे हैं। सरकार की इस पहल से ग्रामीन बेवज़ा खर्च से भी बच रहे हैं। हम लोग इलाज करवाने आते हैं, फिरी में दवा मीटता है, फिरी में जाच होता है। सुदूरवर्ति ग्रामीन इलाकों तक स्वास्ति सुविधा के विस्तार की दिशा में हेल्थ एंड वेलनेंस सेंटर काफी मददगार साबित हो रहा है। राची से करमबीर की रिपोर्ट। इसमें करीब पच्चास से साथ हजार रुपे के खर्च से परिशान सीला ने ऑपरेशन का मन त्याग दिया। लेकिन अब आयुसमान भारत के तहत इनका मुफ्त ऑपरेशन हो रहा है। सीला के पती विशेश्वर कहते हैं कि आयुसमान भारत न होता तो साइद वे करज में डूब जाते और उनकी परिशानी और बढ़ जाती पर अब वो निश्चिंत हैं। रांची के नागरमल मोदी सेवा सदन में सीला जैसी कई जरूरत मन्दों का इलाज इस योजना के तहत हो रहा है। निश्चित तौर पर इस योजना ने सीला जैसी लोगों को बड़ा सहारा दिया है। रांची से अउधिस गौतम की रिपोर्ट प्रधानमंत्री जन आरोगी योजना आईश्मान भारत जहारखंड जैसे राज्यों के लिए तो मील का पत्थर सावित हो ही रही है। स्वस्त रहिए सुखी रहिए अगले हपते इसी वक्त इसी चैनल पर फिर मुलाकात होगी। नमस्कार। स्वस्त रहिए स्वस्त रहिए स्वस्त रहिए स्वस्त रहिए स्वस्त रहिए स्वस्त रहिए स्वस्त रहिए